हमारे YouTube channel knowledge fatafat में मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो गाइज आज की जो वीडियो है ए के टू के जितने भी छात्र हैं, चाहे किसी भी कोर्स के आप छात्र हो, तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किन छात्रों का सेमेस्टर एग्जाम दिसंबर लास्ट में होगा, किन के सेमेस्टर की एग्ज़ाम की डेट बढ़ने वाली है, साथ ही एग्ज़ाम फॉर्म कब से आएगा, एग्ज़ाम फीस कितनी देनी पड़ेगी। तो बी फार्म हो, बी टेक हो, एम बी ए हो, एम सी ए हो, B H M C T हो, कोई भी कोर्स हो, सभी लोग एंड तक देखना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताते हैं। गाइस वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जितने लोग चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये एकेडमिक कैलेंडर है, बार बार मैं अपनी वीडियो में दिखाता हूँ, लेकिन इसके साथ एक ज़रूरी चीज़ यहाँ पर न्यूज़पेपर की कटिंग भी ऐड किया हूँ, इसको देख लीजिए। तीन हफ्ते का इंडक्शन पढ़ाई दिसंबर में। अब भाई इसका एग्ज़ाम से क्या मतलब है, समझो ध्यान से। पहले मैं आपको एग्ज़ाम के बारे में बता देता हूँ कि इसका एग्ज़ाम कब होगा, बीटेक, बी फार्म, एमबीए सभी का। उसके बाद आपको बताता हूँ कि एग्ज़ाम फॉर्म कब आएगा। ध्यान से समझना मेरी बात को, बहुत लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं। देखो सीधे आएंगे हम लोग सेवेंथ पॉइंट पर, बार बार आपको समझाता हूँ लेकिन बहुत सारे लोग कन्फ्यूज हैं। ये देखो पहले तो एक चीज़ क्लियर कर लो, ये जो है मैं बता रहा हूँ ये एकेडमिक कैलेंडर है 2022-23 का। इसी के अकॉर्डिंग ए के टू में जितने भी काम होते हैं एकेडमिक कैलेंडर के अनुसार होते हैं। बाकी आपका टेंटेटिव एग्जाम डेट शीट जो आएगा कि आपका कौन सा एग्जाम कितने तारीख को होगा, कितने तारीख से शुरू हो रहा है, ये कब आएगा आगे वीडियो में बताया जाएगा। देखो आपका सेमेस्टर थ्योरी एग्जाम यहाँ पर है, दो पार्ट में डिवाइड किया गया, क्लियर देख सकते हो। अब समझो 15 दिसंबर से 10 जनवरी के बीच में आपका for all third semester, fifth semester, seventh semester और नाइन्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम होगा। फिर से समझो, 15 दिसंबर से 10 जनवरी के बीच में किसका एग्ज़ाम होगा? सभी थर्ड सेमेस्टर वालों का, बीटेक, बी फार्मा, एमबीए के थर्ड सेमेस्टर वालों का। फिर से सुन लो, बीटेक, बी फार्म, एमबीए के थर्ड सेमेस्टर वालों का जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट है उनका एग्ज़ाम 15 दिसंबर से 10 जनवरी के बीच में नहीं होगा। उसके अलावा जो थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट है, बाकी बीटेक, बी फार्मा, एमबीए के जो फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट है, जो सेवेंथ सेमेस्टर के स्टूडेंट है, जो नाइन्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट है, उन लोगों का एग्जाम 15 दिसंबर से 10 जनवरी के बीच में होगा। डाउट क्लियर? सेकंड वाला देखिए, 24 जनवरी से 10 फरवरी के बीच में फर्स्ट सेमेस्टर सभी कोर्स वालों का, चाहे B H M C T, चाहे एम सी ए, चाहे बी फार्म, चाहे एम बी ए, किसी भी कोर्स के फर्स्ट सेमेस्टर वालों का एग्जाम 24 जनवरी से 10 फरवरी के बीच में। उसके साथ ही थर्ड सेमेस्टर वाले में B tech, B pharm, M B A, मतलब ए के टू के सभी कोर्स के फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम, बाकी B tech, B pharm, M B A के थर्ड सेमेस्टर वालों का एग्जाम आपका 24 जनवरी से 10 फरवरी के बीच में होगा। अब तो डाउट क्लियर हो गया होगा कि आपका एग्जाम कब होगा, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर। मिला जुला के यही कहने का मतलब है कि B pharma, B tech, first year second year का एग्जाम आपका 24 जनवरी से 10 फरवरी के बीच में होगा, बाकी का एग्ज़ाम 15 दिसंबर से 10 जनवरी के बीच में होगा। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे सर 15 दिसंबर से 10 जनवरी के बीच में कैसे थर्ड ईयर वालों का एग्जाम होगा, अभी वो लोग तो हॉस्पिटल ट्रेनिंग करके आए हैं। तो भाई ये 15 दिसंबर से 10 जनवरी बोला जा रहा है। तो मैं आपको बार बार बोलता हूँ एग्ज़ाम कैसे स्टार्ट होगा पता है? फाइनल ईयर वाले जो बी फार्म के हैं मे बी इनका एक पेपर दिसंबर में होगा, हो सकता है 29 दिसंबर 30 दिसंबर से पेपर स्टार्ट करे के टू, एक पेपर दिसंबर में कर देगा, बाकी जनवरी में कर देगा। और आपको पता होगा एक पेपर के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन का गैप एक ए के टू देता है, बारह तेरह दिन के अंदर ख़त्म कर देता है। तो फाइनल ईयर वालों का हो सकता है तीस उस तारीख से स्टार्ट करके दस बारह जनवरी तक ख़त्म कर दे। और उसी में क्या होगा, जो बी फार्म थर्ड ईयर वाले हैं जो अभी हॉस्पिटल ट्रेनिंग करके आए हैं उनको थोड़ा रियायत दे देगा, उनका एग्ज़ाम बहुत करेगा इकतीस दिसंबर या तीस दिसंबर या पहली जनवरी से शुरू करके पंद्रह जनवरी तक ख़त्म कर देगा। मतलब फाइनल ईयर वाले जो होंगे उनकी अपेक्षा थर्ड ईयर वालों को मे बी हफ्ते हफ्ते सात आठ दिन का ज़्यादा मतलब समय मिलेगा, बस ज़्यादा ज़्यादा सात आठ दिन का, समझ गए। पंद्रह फरवरी से पहले पहले दोनों लोग निपट जाओगे। बाकी फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर, जैसे फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर। अब यहाँ पर ये भी सवाल आता है, बहुत सारे थर्ड ईयर वाले बोलते हैं सर हम लोग ट्रेनिंग करके आए, समय नहीं मिला, सेकेंड ईयर वाले तो अगस्त से पढ़ रहे हैं फिर भी उनका एग्जाम क्यों फरवरी में होगा। तो भाई देखो ए के टू ने जो शेड्यूल बनाया है उसके अकॉर्डिंग भाई फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को साथ में लेकर चलना है। अब फर्स्ट ईयर वाले जितना लेट करेंगे उतना ज़्यादा सेकेंड ईयर वालों को फ़ायदा होगा, उतना ज़्यादा उनको पढ़ाई का समय मिलेगा, भले उनका सेमेस्टर सात महीने का हो जाए, भाई फर्स्ट ईयर वाले जब एग्जाम देंगे तभी उनका भी होगा। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर अ, हमारे कॉलेज में फर्स्ट, फर्स्ट ईयर वालों की तो क्लासेज सितंबर से चल रही हैं, तो इसका एग्ज़ाम, इसका मतलब उनका एग्ज़ाम जनवरी में होना चाहिए। ऐसा नहीं है। जो यहाँ पर ये नोटिस है, यहाँ पर देखो ए के टू ने अभी नोटिस जारी की थी, इसमें बोला था तीन हफ्ते का इंडक्शन पढ़ाई दिसंबर में। ये फर्स्ट ईयर वालों के लिए बोला था कि तीस नवंबर तक इंडक्शन कार्यक्रम चलेगा और आपकी पढ़ाई एक दिसंबर से होगी। तो अब आपके कॉलेज में फर्स्ट ईयर वालों को सितंबर से ही बुलाकर पढ़ाए, चाहे अक्टूबर से बुलाए, चाहे अगस्त से ही बुलाकर पढ़ाए, वो मैटर नहीं करता। ए के टू का जो रूल है उसके अकॉर्डिंग पहली दिसंबर से क्लासेज ऑफिशियली गिनी जाएंगी। तो ऐसा नहीं है कि फर्स्ट ईयर की क्लासेज आपके यहाँ चल रही हैं, उनका सिलेबस खत्म होने वाला है तो उनका भी एग्जाम दिसंबर में होगा। उनका एग्ज़ाम फरवरी एंड तक होगा। भले यहाँ पर ये जो बोला गया है कि आपका एग्ज़ाम चौबीस जनवरी होगा, ये मान के चलो इनका एग्ज़ाम पंद्रह फरवरी के बाद ही होगा। फर्स्ट सेकेंड ईयर वालों का मे बी दस फरवरी से होगा, तो फर्स्ट ईयर वालों का थोड़ा समय मिल जाएगा, उनका हो सकता है बीस पच्चीस फरवरी से होगा, बस यही डिफरेंस होगा एग्ज़ाम का। अब बात आती है कि सर ये बताइए, ये सब चीज़ें मैं समझ गया, exam form कब आएगा।
तो देखो ये तो है आप, आपका एकेडमिक कैलेंडर। तो एग्ज़ाम फॉर्म में भी चांसेस क्या होते हैं कि पहले आपका टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट शीट आ जाए, उसके बाद एग्ज़ाम फॉर्म आता है। जहाँ तक चांसेस यही है कि हफ्ते दस दिन के अंदर आपका टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट शीट आ जाएगा, उसके बाद एग्ज़ाम फॉर्म आएगा। अब मैं बार बार वीडियो में बोल रहा था कि आपका एग्ज़ाम फॉर्म नवंबर लास्ट में आएगा, लेकिन फिर से बोल रहा हूँ कि जब ये डेट थोड़ी एक्सटेंड होगी, क्योंकि सब कुछ आगे पीछे चल रहा है, तो इस केस में आपका जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो भी थोड़ा लेट आएगा, हफ्ते दस दिन। तो जब आपका हो सकता है तीस नवंबर, पहली दिसंबर या दो दिसंबर तक टेंटेटिव अगर शेड्यूल आ जाए, तो उसी के आगे पीछे कुछ दिन में आपका एग्ज़ाम फॉर्म ओपन हो जाएगा। मे बी पाँच दिसंबर, सात दिसंबर जो भी होगा मैं आपको बता दूंगा। अभी ऐसे कंफर्म नहीं बोल सकते कब तक ओपन हो जाएगा। मे बी पाँच से सात दिसंबर मान के चलो, या पहली दिसंबर से भी ओपन हो सकता है। इसी बीच या तो आपका शेड्यूल आ जाएगा टेंटेटिव, या तो आपका एग्ज़ाम पोर्टल ओपन हो जाएगा एग्ज़ाम फॉर्म की। तो एग्ज़ाम फॉर्म की फ़ीस भी आपको पता है, बीटेक b pharma वालों की अठहत्तर से कुछ रुपए देनी होती है। जो second year, third year, final year उनको पता है, फर्स्ट ईयर वाले जान ले अठहत्तर से कुछ रुपए फीस देनी होगी। तो ये सारी चीज़ें रही। तो अब मुझे नहीं लगता कि यहाँ तक अगर आप लोग वीडियो देखे होंगे तो आपके अंदर कोई डाउट या कोई क्यूरीज होगा, सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, बाकी डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की लिंक है, आप लोग वहाँ पर मैसेज करके पूछ सकते हो। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, लेकिन आप लोगों को डिटेल में समझाना था इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा बनाना पड़ा। तो चलिए मिलेंगे नई वीडियो में नए साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।